हेलो दोस्तों, मैं राहुल और मेरे पास है Nothing Phone 1 और यहाँ पर आ चुका है एक नया सॉफ्टवेयर update जहाँ पर जो है काफ़ी सारे प्रॉब्लम को सॉल्व किया गया है। सबसे पहले यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाता है टेस्ला कंट्रोल फीचर, जो कि इंडिया में वर्क नहीं करता है क्योंकि इंडिया में टेस्ला कार है नहीं। एनएफटी गैलरी विजिट देखने को मिल जाता है। साथ साथ यहाँ पर जो है search bar on the home screen, अब उस ऑप्शन को आप रिमूव कर सकते हैं। ये देखिएगा यहाँ पर जो सर्च बार आता है ना, इस ऑप्शन को रिमूव करने का कोई भी ऑप्शन नहीं है। अगर मैं यहाँ पर जो है होम सेटिंग्स में जाता हूँ तो कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है, बट update करने के बाद ये वाला ऑप्शन आपको जो है देखने को मिल जाएगा हटाने का। उसके बाद हमें देखने को मिल जाता है यहाँ पर जो है पोर्ट्रेट मोड में जो है ग्लिफ फील का ऑप्शन, यानी कि ये जो लाइट है इसको आप जो है एनेबल कर सकते हैं पोर्ट्रेट मोड में। उसके बाद यहाँ पर जो है क्लियरिटी, नॉइस कैंसलेशन, ये सब जो है थोड़ा लो लाइट फोटो में इंप्रूव किया गया है। साथ साथ यहाँ पर डायनेमिक रेंज को थोड़ा सा जो है इनहेंस किया गया है लो लाइट में। अल्ट्रा वाइड क्लियरिटी को बढ़ाया गया है और साथ साथ यहाँ पर जो है कलर को भी थोड़ा सा जो है अल्ट्रा वाइड का ठीक किया गया है। और बाकी नीचे की तरफ देखिएगा तो यहाँ पर सिक्योरिटी पैच भी जो है यहाँ पर इंप्रूव किया गया है। बाकी यहाँ पर जो है लॉक जो बग वगैरह आ रहा था फिंगरप्रिंट वगैरह से, हालांकि मेरे फ़ोन में नहीं है, तो उसको थोड़ा इनहेंस किया गया है। साथ साथ यहाँ पर जो है जो गिफ्ट इंटरफेस है उसको थोड़ा और इम्प्रूव किया गया है, बैटरी ऑप्टिमाइज़ किया गया है। जनरली जो है ये सारे जो है update मिले हैं, उतना खास ज़्यादा update नहीं है। कैमरा से रिलेटेड जो update है वो काफ़ी बढ़िया है। पहले मैं आपको सेटिंग्स पे ले जाकर अबाउट फ़ोन में ले जाकर दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो अभी सिक्योरिटी पैच है वो आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर जो है आपका मई का है, फर्स्ट मई 2022। और साथ साथ यहाँ पर सॉफ्टवेयर की बात करें तो आपका जो सॉफ्टवेयर है वो भी आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो है 1.0.2 है। तो देखते हैं यहाँ पर update के बाद ये सारे जो है क्या-क्या चेंजेस हुए हैं। तो कर लेते हैं फटाफट से इसको जो है update यहाँ पर सिस्टम update में आकर। सो गाइस फाइनली फ़ोन हमारा हो चुका है update, जिसके आप यहाँ पर देख पा रहे हैं सिस्टम update कंप्लीट। अब यहाँ पर जो है चेक कर लेते हैं क्या क्या यहाँ पर चेंज हुआ है। सो मेजर चेंज जो हुआ है आप देख पाएंगे, जो सॉफ्टवेयर इन्फो है वो Nothing OS का 1.1.0 हो गया है। पहले जो था 1.0.2 था कुछ समथिंग। उसके बाद यहाँ पर जो है अगर आप देखिएगा तो यहाँ पर एंड्रॉइड वर्जन 12 पे आते हैं तो आप देख पाएंगे यहाँ पर जो एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच है वो जो है 1 जुलाई 2022 का हो गया है। अब यहाँ पर जो है चेक कर लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन जो है टेस्ला वाला है, उसके बाद दूसरा ऑप्शन है यहाँ पर एनएफटी गैलरी विजिट। तो चलिए चेक कर लेते हैं एनएफटी गैलरी विजिट आया कि नहीं। तो चलते हैं विजिट सेक्शन में। यहाँ पर विजिट सेक्शन में आ जाते हैं और यहाँ पर आ जाते हैं जो है आपका एनएफटी गैलरी विजिट। तो ये रहा एनएफटी का गैलरी विजिट, जो कि बेसिकली आपका जो है एनएफटी वगैरह जब काम में लेते हैं तब ये जो है वर्क करेगा। जो ब्लैक डॉट दिया जाता है जनरली मुझे मिलेगा कि नहीं पता भी नहीं। उसके बाद यहाँ पर सेकंड जो ऑप्शन है वो है बीटा लॉन्चर से जो है सर्च बार को हटाया गया है। तो चलिए चेक कर लेते हैं यहाँ पर सर्च बार हटता है कि नहीं। तो पहले यहाँ पर हटाने की कोशिश करते हैं।
तो नहीं हट रहा है। सिंपल आपको हटाने के लिए जाना पड़ेगा होम सेटिंग्स पे। उसके बाद यहाँ पर एक नया ऑप्शन आ जाएगा जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, और यहाँ पर पुराने वाला भी ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे स्क्रीनशॉट के रूप में, जहाँ पर ऑप्शन नहीं था। तो सिंपली आपको क्या करना है, इसको डिसेबल कर देना है। जैसे आप इसको डिसेबल कीजिएगा उसके बाद ये जो ऑटोमेटिकली हट जाएगा। और यहाँ पर क्या होता है ना, इस वाले पेज का मतलब जो दूसरा पेज रहता है उसके सारे एप्लीकेशन आपके नॉर्मल वाले पेज में आ जाते हैं, फिर आप चाहे तो इसको हटा सकते हैं। तो ये भी ऑप्शन चलो हट गया, ठीक है, चलो काफ़ी बढ़िया बात है। उसके बाद यहाँ पर जो कैमरा में इंप्रूवमेंट किया गया वहाँ पर जो है बेसिकली पोर्ट्रेट मोड में हमें जो है देखने को नहीं मिल रहा था वो सी लाइट, मतलब ये जो ग्लिफ लाइट है ये, तो देखते हैं पोर्ट्रेट मोड में आया है कि नहीं। तो कैमरा में आ जाते हैं और यहाँ पर जैसा कि देख पा रहे हैं फोटोज़ में अगर मैं यहाँ पर क्लिक करूँ तो ये देखिए यहाँ पर जो है ग्लिफ लाइट हमें देखने को मिल रहा है फोटोज़ में। और यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड में आते हैं तो जी हाँ, पोर्ट्रेट मोड में ये ऑप्शन आ चुका है। पहले वाला आप ऑप्शन देख पा रहे होंगे, यहाँ पर जो है ये वाला ऑप्शन नहीं था पहले वाले पोर्ट्रेट मोड के ऑप्शन में। तो अब यहाँ पर जो है आप पोर्ट्रेट मोड में इस वाले ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। और फ्लैश लाइट का भी आप नहीं, फ्लैश लाइट का इस्तेमाल नहीं कर सकते, सिर्फ यहाँ पर गिफ्ट लाइट का ही इस्तेमाल दिया गया है। तो चलिए ठीक है, ये भी काफ़ी बढ़िया बात है। उसके बाद हमें देखने को मिल जाता है यहाँ पर जो है improve clarity, reduce noise low light में। तो ये वाला ऑप्शन मैं देखता हूँ यहाँ पर जो है सही हुआ है कि नहीं। सो गाइस जस्ट मैंने अभी अभी एक फोटो लिया जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, और सच में यहाँ पर जो है लो लाइट के फोटो को थोड़ा सा इंप्रूव किया गया है। ये मैंने लो लाइट में लिया हुआ है, तो काफ़ी बढ़िया यहाँ पर क्लियरिटी देखने को मिल रहा है। जूम करने के बाद ये देख पा रहे होंगे नॉइज़ यहाँ पर जो है एकदम कम देखने को मिल रहा है। तो जी हाँ, यहाँ पर थोड़ा सा इंप्रूवमेंट किया गया है यहाँ पर लो लाइट इमेजेस को लेकर। उसके बाद यहाँ पर जो है डायनेमिक रेंज फोटो का लो लाइट में ये भी काफ़ी बढ़िया किया गया है। नेक्स्ट हमें देखने को मिल जाता है क्लियरिटी अल्ट्रा वाइड कैमरा। तो जैसा कि पहले अल्ट्रा वाइड कैमरा में जो है उतना क्लियरिटी नहीं आता था, अब देखते हैं यहाँ पर क्लियरिटी आ रहा है कि नहीं। और यहाँ पर जो नेक्स्ट ऑप्शन है वह है improve colour consistency across the main and ultra wide sensor. तो देखते हैं यहाँ पर जो है कितना सही किया गया है। सो, मैं यहाँ पर फोटो क्लिक करके आ चुका हूँ और अगर मैं दिखाऊं वाइड एंगल कैमरा का डिटेल्स तो यहाँ पर देख पाएंगे वाइड एंगल कैमरा में जो डिटेल्स है वो काफ़ी बढ़िया निकल कर आया है। यहाँ पर जो है शेडो को भी आप जो है नोटिस कर पाएंगे। इवन यहाँ पर जो कलर है वो भी जो है काफ़ी हद तक एग्जैक्ट आया है, ऑरेंज देख पाएंगे, ऑरेंज आया है। और यही बात करें नॉर्मल कैमरा की, तो नॉर्मल कैमरा का भी इंप्रूवमेंट हुआ है। यहाँ पर कलर आप देखिएगा तो काफ़ी बढ़िया जो है पॉपी नज़र आ जाता है। इवन डायनेमिक रेंज भी जो है काफ़ी बढ़िया हो गया है पहले के मुकाबले, तो ये काफ़ी बढ़िया है। इन दोनों का जो फोटो है वो लगभग लगभग आपको जो है सेम एक जैसा नज़र आ जाता है, कुछ खास ज़्यादा चेंजेस यहाँ पर जो है देखने को नहीं मिलता है डे लाइट में, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। इवन लो लाइट में भी जो है आप देख पाएंगे यहाँ पर जो परफॉर्मेंस है वो इम्प्रूव कर दिया गया है, तो ये काफ़ी बढ़िया हुआ है। कैमरा के मामले में यहाँ पर इंप्रूवमेंट काफ़ी ज़्यादा हुआ है। बस यहाँ पर जो है फ्रंट कैमरा में अगर स्टेबलाइजेशन आ जाता ना तो और भी बढ़िया साबित हो सकता था। और इवन यहाँ पर जो वीडियो कैमरा में हम वीडियो वगैरह करते हैं, नॉर्मल जो है ये वन एक्स पे रिकॉर्ड करता है, टू एक्स पे हम जूम कर सकते हैं, बट यहाँ पर जो है वाइड एंगल कैमरा का ऑप्शन यहाँ पर जो है आ जाता है, मतलब अगर वीडियो करते करते हम वाइड एंगल कैमरा में स्विच कर पाते तो वो काफ़ी बढ़िया साबित हो सकता था। बट ये दो ऑप्शन जो है अभी फ़िलहाल के लिए नहीं आया है, मे बी इन फ्यूचर आ जाए, फ्रंट कैमरा में भी स्टेबलाइजेशन आ जाए और यहाँ पर जो है बाकी सारे फीचर भी आ जाए। उसके बाद हमें नेक्स्ट ऑप्शन देखने को मिल जाता है वह सिक्योरिटी पैच का, जहाँ पर देख पा रहे जुलाई का सिक्योरिटी पैच update आया। तो जी हाँ, यहाँ पर update आ चुका है जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, और पिछला यहाँ पर जो है पुराना update भी आप देख पा रहे होंगे। तो बेसिकली यहाँ पर जो है update कर दिया गया, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। उसके बाद हमें क्या देखने को मिलता है, उसके बाद हमें देखने को मिल जाता है लॉक स्क्रीन बग, जो कि मेरे में था नहीं फिंगरप्रिंट स्कैनर में। मैं जब भी जो है यहाँ पर ओपन करता था, यहाँ पर जो है मैं जब भी फिंगरप्रिंट देता था तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली ये जो है ले लेता था, कोई यहाँ पर इशू नहीं होता था। नेक्स्ट यहाँ पर जो है हमें गिफ्ट इंटरफेस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पर जो है थोड़ा सा चेंज किया गया है। वो भी मैं जो है नोटिस किया, यहाँ पर चेंज हुआ है, थोड़ा सा चेंज नहीं हुआ है, यहाँ पर थोड़ा सा फास्ट हो गया है। अगर मैं यहाँ पर गिफ्ट इंटरफेस पे आता हूँ और यहाँ पर मैं रिंगटोन पे आता हूँ और यहाँ पर डिफॉल्ट रिंगटोन पे आता हूँ, तो मैं जब भी जो है यहाँ पर स्विच करता ना तो काफ़ी बार अटक जाता था, बट ये एकदम फास्ट, ये देख पा रहे होंगे, स्लो नहीं हो रहा है, एकदम जाते ही यहाँ पर जो है, तो ये चीज़ इसका जो है इम्प्रूव किया गया है बेसिकली। इसके अलावा कुछ खास इंप्रूव नहीं किया गया यहाँ पर। माई साउंड, मतलब आप खुद का जो है सॉन्ग वगैरह लगा सकते हैं। तो बस यही था Nothing Phone 1 का कुछ update. बाकी जो है इसमें और भी बहुत सारे update आएंगे और मैं भी इसी तरीके के वीडियो लाते रहूंगा। सो फ्रेंड्स, होपफुली आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज फ्रेंड वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ साथ चैनल पर नए हैं चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दिया, जिससे जब भी मैं कोई नया update का आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा, क्योंकि मैं इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो लाने की कोशिश करता हूँ। बाकी इस फोन से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन कोई भी करियो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, या फिर Instagram अकाउंट को फॉलो कर लीजिए, वहां पर भी आप जो है मुझसे डायरेक्टली बात कर सकते हैं। बाकी मिलता है आपके साथ अगली वीडियो में एक नए कॉन्सेप्ट के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, और यूं हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए RJ Technicals के साथ।